आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
दुनिया कोरोना महामारी की तीसरी लहर को लेकर सहमी हुई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख टेड्रोस ए घेब्रेयेसस ने कहा है कि कोरोना की तीसरी लहर अभी शुरुआती दौर में है। दुनिया भर में डेल्टा वेरिएंट से संक्रमित मरीजों की संख्या अभी गिनती में है।
घेब्रेयेसस का कहना है कि कोरोना की तीसरी लहर अभी शुरुआती दौर में है। दुनिया भर में डेल्टा वेरिएंट के संक्रमित मरीजों की संख्या अभी भी गिनती में है। अभी इसे बेकाबू होने से रोकना संभव है। हमेशा की तरह इस बार भी अगर लापरवाही हुई तो पहले से भी भयावह नतीजे सामने होंगे। WHO प्रमुख घेब्रेयेसस ने बताया कि कोरोना का डेल्टा वेरिएंट दुनिया के 111 देशों में दस्तक दे चुका है। डेल्टा जितनी तेजी से फैल रहा है, उससे स्पष्ट है कि आने वाले समय में पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले लेगा। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट का हवाला देते हुए उन्होंने बताया कि वायरस लगातार अपने भीतर बदलाव कर रहा है। अपनी इस प्रवृत्ति के चलते वायरस समय के साथ अधिक घातक और अधिक संक्रामक होता जा रहा है। दुनिया के सभी देशों को वायरस के बदलते रूप को लेकर चौकन्ना रहना होगा, नहीं तो हालात बिगड़ सकते हैं। डेल्टा के बढ़ते प्रकोप के साथ स्वास्थ्य सुविधाओं को भी बेहतर करने का वक्त अब आ चुका है। WHO की साप्ताहिक रिपोर्ट के अनुसार पिछले सप्ताह दुनिया भर में कोरोना के 30 लाख मरीज मिले। नौ सप्ताह बाद नए मिलने वाले मरीजों की संख्या में 10 फीसदी, जबकि मौत के मामलों में तीन फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की गई। WHO का अनुमान है कि मरीजों की बढ़ती संख्या का नतीजा डेल्टा वेरिएंट है। जरूरी सावधानी और बंदिशों की बदौलत इस घातक वेरिएंट को बेकाबू होने से रोका जा सकता है। सी न्यूज के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।